चेनाब नदी के घुमावदार पानी के उपर एक अद्वितिय द्रिश्य देखने को मिलता है। स्टील और कंक्रीट का एक फीता आस्मान में फैला हुआ है, जो मानों आकाश को छूने की कोशिश कर रहा हो। यह है चेनाब ब्रिज, एक इंजीनियरिंग चमतकार, जिसने भारत की इंफ्रास्ट्रक्चर क्षमताओं को फिर से परिभाशित किया है। यह पुल न केवल अपनी भव्यता के लिए जाना जाता है, बलकि इसके निर्माण में उप्योग की गई अत्याधुनिक तकनीकों के लिए भी। बलकि तकनीकी और निर्माण संबंधी चुनोतियों को भी सफलता पूर्वक हल किया है। उस पुल की कहानी है जिसने गुरुत्वा कर्शन को चुनोती दी और आस्मान को छुआ। यह पुल हमें यह याद दिलाता है कि जब हम अपने सपनों को साकार करने के लिए प्रतिबध होते हैं, तो कोई भी बाधा हमें रोक नहीं सकती। चेनाब ब्रिज महत्वा कांग्षी उधंपुर्श्री नगर बारामूला रेल लिंक परियोजना का एक अभिन्न अंग है। यह परियोजना कश्मीर घाटी और शेश भारत के बीच एक विश्वसनी हर मौसम में चलने वाला रेलवे कनेक्शन स्थापित करने के लिए एक अभूत पूर्व प्रयास का प्रतिनिधित्व करती है। हिमाले के चुनोतिपूर्ण इलाके ने लंबे समय तक इस द्रिष्टी के लिए एक दू फॉर्मेडेबल बाधा उत्पन्न की थी। चेनाब ब्रिज अपनी रिकॉर्ड तोड उंचाई और अभिनव डिजाइन के साथ USBRL परियोजना में एक महत्वपूर्ण बाधा का समाधान था। ये जम्मू और कश्मीर के लोगों के लिए प्रगती और संपर्क के वादे को लेकर एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में कार्य करता है। इस परिमान के पुल के निर्मान के लिए नवीन इंजीनियरिंग समाधानों की आवश्यक्ता थी। पुल की नीम बड़े पैमाने पर कंक्रीट के खंभों पर टिकी हुई है जिन में से कुछ 400 मीटर से अधिक उचे हैं। यह एफिल टौवर से भी उचा है। इन स्तंभों को सावधानी पूर्वक हिमाले की चट्टानी ढहलानों में गहराई से लगाया गया था, जो पुल के लिए एक अडिक आधार प्रदान करते थे। इन स्तंभों के निर्मान की प्रक्रिया अपने आप में इंजीनियरिंग का एक कारनामा था। ऐसी चक्करदार उंचाईयों पर कंक्रीट के परिवहन और डालने के लिए विशेश तकनीकों का इस्तिमाल किया गया, जिससे प्रत्यक स्तंभ की स्थिर्ता और मजबूती सुनिश्चित हुई। खंड पाँच स्टील की एक सिंफनी आर्च को असेंबल करना। चेनाब ब्रिज की सबसे खास विशेशता इसका विशाल स्टील आर्च है, जो नदी के पार प्रभावशाली 437 मीटर तक फैला है। हजारों टनवजनी इस आर्च को केबल स्टेंड कंस्ट्रक्शन नामक एक जटिल प्रक्रिया का उप्योग करके इकठा किया गया था। आर्च के वर्गों को शक्तिशाली क्रेंड का उप्योग करके सावधानी पूर्वक उठाया गया और फिर नदी के उपर एक साथ चोड़ा गया। पूरी प्रक्रिया एक नाजुक संतुलनकारी कार्य था जिसमें सटीक इंजीनियरिंग और विशेशज समन्वे की आवश्यक्ता थी। खंड चेह बाधाओं के खिलाफ इंजीनियरिंग, हवा, मौसम और जटके। उप्योग किया है। पुल को कई सुरक्षा सुविधाओं के साथ डिजाइन किया गया था। इसमें विशेश रूप से डिजाइन किये गए विस्तार जोडों और शौक एब्जॉर्बर्स शामिल हैं जो सनरचना को स्थिर रखते हैं। पुल का वायुगति की ये डिजाइन हवा के प्रतिरोध को कम करने में मदद करता है। ये डिजाइन न केवल पुल को स्थिर रखता है बलकि इसे अधिक टिकाओ भी बनाता है। ये 266 किलोमीटर प्रति घंटे तक की हवा की गती का सामना कर सकता है। यक्षमता इसे दुनिया के सबसे मजबूत पुलों में से एक बनाती है। पुल सेंसर से भी लैस है जो इसकी संरचनात्म का घंटता की लगातार निगरानी करते हैं। ये सेंसर किसी भी संभावित समस्या का तुरंत पता लगाते हैं और इंजीनियरों को समय पर हस्तक्ष करने की अनुमती देते हैं। यह सुनिष्चित करता है कि यह सबसे शक्तिशाली भूकंपों का भी सामना कर सके। भूकंप प्रतिरोधी तक्नीकें इसे सुरक्षित और विश्वस्निय बनाती हैं। जिससे यक्षेत्र के लोगों के लिए एक जीवन देखा बन जाता है। खंड साथ संख्याएं जो बहुत कुछ बोलती हैं चेनाब ब्रिज आंकडों में। चेनाब ब्रिज एक विस्मयकारी संरचना है। और इसके प्रभावशाली आंकडे अपने लिए बोलते हैं। उचाई 369 मीटर या 1178 फीट नदी तल से उपर एफिल टौवर से भी उचा यह उचाई इसे दुनिया के सबसे उचे रेलवे पुलों में से एक बनाती है जो इसे एक अद्वितिय स्थान प्रदान करती है। लंबाई 1315 मीटर या 4314 फीट यह लंबाई इसे एक विशाल संरचना बनाती है जो नदी के दोनों किनारों को जोडती है और यातायात के ल बनाता है जो भारी भार को सहन करने में सक्षम है लागत लगभग 175 मिलियन अमेरिकी डॉलर यह भारी निवेश इस परियोजना की महत्वा कांक्षा और इसके निर्माण में शामिल उच्च तकनीक को दर्शाता है निर्माण समय 10 साल से अधिक यह लंबा समय इस परियोजन चमतकार के अविश्वसनिय पैमाने और जटिलता की कहानी बताने के लिए ही काफी है यह पुल न केवल एक सनरचना है बलकि यह मानवता की तकनीकी प्रगती और नवाचार का प्रतीक भी है इन आंकडों के पीछे मानविय सरल्ता और द्रण संकल्प का प्रमाण है यह एक पुल कश्मीर को दुनिया से जोड़ना चेनाब ब्रिज सिर्फ एक वास्तुशिल्प आश्चर्य से कहीं अधिक है यह जम्मू और कश्मीर के लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण परिवहन कड़ी का प्रतीनिधित्व करता है यह पुल USBIL परियोजना का एक महत्वप जिसका उद्देश्य कश्मीर और शेश भारत के वीच एक विश्वसनिय हर मौसम में चलने वाला रेलवे कनेक्शन प्रदान करना है इस रेल लिंक से परियतन, व्यापार और आर्थिक विकास को बढ़ावा देकर इस क्षेत्र में बदलाव आने की उम्मीद है यह निवा जिसका रिपल इफेक्ट प्रदान करके पुल से व्यापार और वानिज्य को सुविधा मिलने की भी उम्मीद है खंड 10 आशा और प्रगती का प्रतीक स्थाई विरासत चेना ब्रिज एक चमकदार उदाहरन के रूप में खड़ा है कि मानव सरलता, द्रिढ़ता और सहयोग से क्या हासिल किया जा सकता है इस इंजीनियरिंग चमतकार ने न केवल भोगोलिक बाधाओं को पार किया है बलकि लोगों को एक जुट किया है और एक राश्ट्र को प्रेरित किया है यह पुल एक शक्तिशाली अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है कि द्रिढ संकल्प और एक साजह द्रिष्टिकोन के साथ सबसे चुनोती पूर्ण सपनों को भी साकार किया जा सकता है यह भारत के लिए आशा और प्रगती का प्रतीक है और इसकी जनता की अदम्य भावना का प्रमाण है खंड 11 आगे देखते हुए चेनाब ब्रिज के लिए भविश्य क्या रखता है जैसे ही चेनाब ब्रिज नदी के उपर लंबा खड़ा है यह वादे से भरे भविश्य की ओर देखता है यह जम्मू और कश्मीर के निरंतर विकास और सम्रिध्धी में महत्वपूर्ण भूमी का निभाने के लिए तैयार है इस पुल में क्शेत्र को पर्यटन, व्यापार और सांस्कृतिक आदान प्रदान के एक संपन्न केंद्र के रूप में बदलने की क्षमता है चेनाब ब्रिज की विरासत इसकी प्रभावशाली भौतिक सनरचना से कहीं आगे तक विस्तारित होगी इसे मानविय महत्वा कांक्षा, नवाचार और संपर्क की शक्ती के प्रतीक के रूप में याद किया जाएगा